आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए जो प्रभु यीशु मसीह ने हम सब भाई बहनों के जीवन में जोड़ा है। आज की शाम में हम सब मिलकर परमेश्वर की उपस्थिति में जाएंगे और उससे पहले हम सब मिलकर परमेश्वर के वचन को मनन करेंगे। और परमेश्वर का वचन भजन संहिता उसका 62 अध्याय और 8 पद में कुछ इस प्रकार से कहता है, हे लोगों, हर समय उसी पर भरोसा रखो, उससे अपने अपने मन की बात खुलकर कहो, परमेश्वर हमारा शरण स्थान है। आमीन, हालेलुया। यहाँ पर भजनकार दाऊद इस बात को कहते हैं कि परमेश्वर ही हमारा एकमात्र शरणस्थान है, वही है जिसकी शरण में जाकर हम सब अपनी बातों को उससे कह सकते हैं। परमेश्वर हमारे मित्र के समान है, परमेश्वर हमारा दोस्त है कि हम उससे अपने मन की बातें खुलकर कह सके। यहाँ पर भजनकार इस बात को कहता है कि हे लोगों, उसी पर भरोसा रखो। किस पर भजनकार भरोसा रखने की बात कर रहा है? यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के ऊपर, यहोवा परमेश्वर के ऊपर भजनकार भरोसा रखने की बात कर रहा है कि उसी पर भरोसा करो। और आगे भजनकार इस बात को लिखते हैं कि अपने अपने मन की बात खुलकर उससे कहो। हालेलुया। परमेश्वर का वचन आज हमें, आज की शाम में हमें उत्साहित करता है और भजनकार हमें इस बात से उत्साहित करते हैं कि हम अपने मन की बात परमेश्वर से खुलकर कहें। जैसे कि हम अपने मन की बातों को दबा देते हैं, हम सोचते हैं कि परमेश्वर के सामने हम इन बातों को कैसे कहें, परंतु भजनकार वचन से हमें उत्साहित कर रहे हैं कि हमें खुलकर अपने मन की बातों को परमेश्वर से कहना है। उसमें कोई लज्जा की बात नहीं, उसमें हमें शर्माना नहीं, हमें उसमें गिल्ट भावना नहीं रखनी है कि हमने तो पाप किया है, हम कैसे यीशु मसीह से अपनी बातों को कहें, कैसे हम उसके सामने जाएं, कैसे हम अपनी बातों को खुलकर उससे कहें। परंतु आज की शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहती हूँ, मैं आपको मोटिवेट करना चाहती हूँ कि परमेश्वर का वचन आज हम सबसे कहता है कि अपने मन की बातों को खुलकर परमेश्वर पर कहो, परमेश्वर से कहो, क्योंकि वही हमारा शरण स्थान है जिसकी शरण में हम जा सकते हैं, जिसकी शरण हम ले सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ही है जो हमारा एकमात्र शरण स्थान है। हालेलुया। इसलिए मैं आज की शाम में आपको उत्साहित करना चाहती हूँ कि आप अपने भरोसे को परमेश्वर पर बनाए रखें और दूसरी बात कि आप अपनी मन की बातों को खुलकर प्रभु से कहें। आपकी लाइफ में दुख है, समस्याएं हैं, चिंता है, कर्जे हैं, बीमारियां हैं, नाना प्रकार की बातें हैं जिससे आप घिरे हुए हैं, आप दुखी हैं, आप परेशान हैं, परंतु यहाँ पर आपको परमेश्वर के वचन ने उत्साहित किया है कि उन बातों को आप सिर्फ अपने तक ही सीमित ना रखें, वरन उन बातों को आप अपने प्यारे मित्र प्रभु यीशु मसीह से कहें, आप उससे अपनी बातों को खुलकर कहें ताकि वो आपके जीवन में कार्य करें। जिस पर आप भरोसा रखते हैं, जिससे आप अपने मन की बात को खुलकर कह रहे हैं, जिससे आप प्रेम करते हैं, जो आपका शरण स्थान है। इसलिए आपको मैं उत्साहित करना चाहती हूँ कि आप खुलकर आज उन बातों को, जिस बात से आप परेशान हैं, उन समस्याओं को, उन दुखों को, उन चिंताओं को, उन घर के कलेशों को, उन अपने जीवन के तनाव को, अपनी शारीरिक समस्याओं को, हर एक बात जो आप किसी से नहीं कह सकते, ना अपने लाइफ पार्टनर से कह सकते हैं, कुछ ऐसी बातें जो आपके पर्सनल है, जो आपके लाइफ में कार्य कर रही हैं, जिसको लेकर आप टेंस्ड हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, आपको लगता है कि सब कुछ जैसे खत्म होने पर है, सब कुछ है कि मैं इस बात को किसी से नहीं कह पा रहा हूं, परंतु आज की शाम में परमेश्वर का वचन हमें उत्साहित करता है। वो कहता है कि खुलकर कह दो प्रभु यीशु से अपने मन की बातों को, क्योंकि वही है जो तुम्हारा शरण स्थान है। इसलिए मैं आपको मोटिवेट करना चाहती हूँ कि आज की शाम में आप अपने भरोसे का प्रभु यीशु मसीह पर बनाए रखें, क्योंकि वो एकमात्र शरण स्थान है, वो आपका विश्वास योग्य परमेश्वर है, वो आपका प्रिय मित्र है जो आपकी बातों को सुनने के लिए आपके साथ में उपस्थित है, वो मौजूद है। वो कहता है कि मैं तुम्हें अपना मित्र कहता हूं। इसलिए आज आप उन बातों को जो आप किसी से नहीं कह पा रहे हैं, शायद आपको आप हिचकिचा रहे हैं, आप शर्मा रहे हैं, परंतु आज प्रभु के सामने, ऐसे मित्र के सामने जो आपके जीवन में सल्यूशन को दे सकता है, उससे खुलकर अपने मन की बातों को आप कह दें। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा आशीष दे। आमीन। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर शाम में प्रभु के अद्भुत आश्चर्य कर्मों को जो परमेश्वर अपने लोगों के जीवन में आश्चर्य कर्म कर रहे हैं, गवाही के माध्यम से हम उन बातों को सुनेंगे और उसके बाद हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में प्रार्थना में बने रहिए।
सबको जय मसीह की, pk masih को जय मसीह, नम्रता सिस्टर को भी जय मसीह। हमने प्रार्थना रिक्वेस्ट भेजे थे pk masih को, और हमारे पत्नी को दुष्ट आत्मा सताता था, और मेरी पार्वती बेटी को भी दुष्ट आत्मा सताता था, और दिन को भी दिखता था दुष्ट आत्मा। उसने प्रार्थना किया pk masih और नम्रता सिस्टर हमारे पत्नी को, हमारे बेटी को, सबको चंगाई और आशीष दिया। कोई दुष्ट आत्मा नहीं दिखाई दे रहा, अभी चंगा और भले हैं। और प्रभु का धन्यवाद करते, pk masih का भी धन्यवाद करते हैं। आप इस प्रार्थना रिक्वेस्ट को कोई मजाक न खेल समझे। प्रभु, प्रभु का आत्मा बात करता है आपसे और उन सब से बात करता है जो उस पर विश्वास करते हैं, जिस आनंद जीवन पाया है। प्रभु मसीह को भी जय मसीह की आपका धन्यवाद करते हैं। पिता परमेश्वर को पूरा आदर महिमा देते हैं, उनको भी धन्यवाद, pk masih को धन्यवाद। जय मसीह की, आमीन।
सो हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते हैं सुंदर सी गवाही के लिए। प्रभु इस गवाही के द्वारा आज की शाम में आप सबको आशीष दे। आइए हम सब मिलकर जीवित और जिंदा परमेश्वर से, अपने शरण स्थान प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। हम आपको मोटिवेट करना चाहते हैं, उत्साहित करना चाहते हैं कि आप भी हमारे साथ मिलकर प्रभु यीशु से प्रार्थना करें ताकि वो आपके सुनकर आपके जीवन में कार्य करे। सो आइए प्रार्थना करें। हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी परमेश्वर पिता इस सुंदर समय के लिए। हमारे एकमात्र शरण स्थान, हमारे पवित्र राजा, हमारे भरोसा जिस पर है वो सामर्थ्य परमेश्वर प्रभु यीशु, हम आपका धन्यवाद करते हैं।
आपकी स्तुति करते हैं, आपकी बड़ाई करते हैं, आपकी प्रशंसा करते हैं प्यारे प्रभु जी। सच में हम घटें प्रभु और आप बढ़ें परमेश्वर पिता। ये सुंदर समय प्रभु जो आपने हम सबको दिया है प्रभु, उस सुंदर समय में परमेश्वर प्रभु, इस शाम में परमेश्वर हम हृदय से तहे दिल से धन्यवादी हैं कि आपने दिन भर में सुरक्षित रखा, आपने हम सबकी सहायता किया, आपने हम सबको प्रभु जी मोटिवेट किया, उत्साहित किया अपने वचन से, हमसे बातचीत करके प्रभु हम धन्यवाद करते हैं। और विशेषकर प्रभु धन्यवादित हैं प्रभु जी आपकी इस पवित्र अति पवित्र उपस्थिति के लिए जो आज की शाम में हमारे मध्य में है प्रभु। हम आपका आदर करते हैं, हम आपका आदर करते हैं, हम आपका सम्मान करते हैं ओ पवित्र परमेश्वर। यदि प्रभु हमसे कोई भी गुनाह हुआ है पिता, यदि हमसे कोई भी गलती हुई है प्रभु, आज की शाम में हम उन बातों को आपके आगे रखते हैं पिता, हमें माफ कीजिए प्रभु हमारी गलतियों के लिए प्रभु, हमारे गुनाहों के लिए जो हमारे द्वारा आज के दिन में हुए हैं प्रभु। हाँ प्रभु, बहुत सी ऐसी गलतियां हैं, बहुत से ऐसे पाप हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं प्रभु जिसके कारण प्रभु जी हम सब ने प्रभु गुनाह किया है प्रभु। परंतु पिता हम उन बातों के लिए प्रभु पश्चाताप करते हैं, रिपेंट करते हैं। लॉर्ड हमें माफ कीजिए क्योंकि आप विश्वास योग्य हैं पिता। अपने लोगों के गुनाहों को माफ करने में खुदावंद हमें पाक साफ कीजिए प्रभु। धन्यवाद करते प्रभु आज की शाम में मेरे परमेश्वर पिता जितने भी भाई बहन, नौजवान बच्चे, बुजुर्ग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, यीशु मसीह के नाम से प्रभु आपकी उपस्थिति से भर जाएं प्रभु, आपकी आप, आपकी पाक रूह से भर जाएं प्रभु जी। हर एक डिस्टर्बेंस, हर एक डाइवर्ट करने वाली बात, हर एक डिस्टर्ब करने वाली बातों को यीशु के नाम से कैंसिल करते, दुष्ट के हर एक बुरी बातों को यीशु के नाम से कैंसिल करते प्रभु। तेरे लोगों का ध्यान सिर्फ तेरी ओर और प्रार्थना में प्रभु सिर्फ और सिर्फ तेरे ओर इनका ध्यान लगने पाए प्रभु जी। हर एक गलत बातों को यीशु के नाम से कैंसिल करते हैं। मेरे प्रभु मेरे पिता, मैं आपसे दुआ करती हूँ प्रभु हमारी सहायता कीजिए प्रभु। आज की शाम में पवित्र आत्मा आप हमारी प्रार्थना में अगुवाई कीजिए क्योंकि आपके बिना पवित्र आत्मा हम कुछ भी नहीं हैं। हाँ मेरे परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर आज की शाम में मेरे प्रभु विशेषकर प्रभु जी आज प्रभु उस वचन के लिए जिसके द्वारा आपने उत्साहित किया प्रभु। हाँ पिता, वो वचन प्रभु हम सब के लिए प्रभु, हाँ आपके बेटे बेटियों के लिए प्रभु, हर एक उस जन के लिए जिसने आज प्रभु इस प्रार्थना में प्रभु भाग लिया है परमेश्वर पिता, आपसे दुआ करते प्रभु जी कि जब उनके कानों ने और उनके हृदय ने वचन को ग्रहण किया है और सुना है यीशु मसीह के नाम से, वो उनके जीवन में फलवंत हो प्रभु, और ये हर बात के लिए तुझ पर भरोसा रखने वाले हो सके, अपने मन की बात खुलकर आपसे कहने वाले हो सके और अपने जीवन में पहला स्थान आपको देने वाले हो सके और अपने जीवन का शरण स्थान प्रभु आपको मानने वाले हो सके। हालेलुया। हाँ परमेश्वर पिता, अपने लोगों के जीवन में आज ही प्रभु, इसी समय प्रभु, इसी शाम में परमेश्वर आप कार्य कीजिए प्रभु। आपके लोगों को आपकी जरूरत है, वो आपकी उपस्थिति में है, वो आपके सम्मुख है परमेश्वर, इसलिए कि आप उनके जीवन में कार्य करें। हाँ ये यीशु राजा, ओ मेरे प्यारे पिता, आज की शाम में प्रभु आपके लोगों को प्रभु आपकी जरूरत है पिता। यीशु के नाम से परमेश्वर आज उनके जीवन में प्रभु कुछ ऐसी बातें हैं प्रभु, आज वो खुल गए हैं प्रभु। आज आपके वचन को सुनकर परमेश्वर प्रभु आज उन्होंने खुलकर अपने मन की बातों को कहना स्टार्ट किया है, वो अपना भरोसा तुझ पर रखना शुरू किया है प्रभु। हाँ पिता, बहुत सी बातें प्रभु जब इनके चिंताओं से घिरे हैं प्रभु, प्रभु डिप्रेशन में है प्रभु यीशु मसीह, आज जितने भी लोग डिप्रेशन में है प्रभु, चिंता में है, तनाव में, यीशु मसीह के नाम से वो डिप्रेशन, वो तनाव चला जाए प्रभु। आज वो खुलकर कह सके जो बात वो किसी से नहीं कह सकते और डिप्रेशन का वो कारण है प्रभु यीशु के नाम से वो दूर हो जाए और वो खुलकर कह सके और आपको अपना शरण स्थान मान सके प्रभु। आजाद हो जाए यीशु के नाम से वो लोग जो डिप्रेशन में है। Hallelujah, thank you father Lord. धन्यवाद करते जो चिंता में है वो आजाद यीशु मसीह के नाम से। धन्यवाद करते प्रभु यीशु के नाम से इनकी चिंताएं दूर हो, इनकी समस्याएं दूर हो, इनकी परेशानियां दूर हो, इनकी दुख दूर हो जाए। हाँ परमेश्वर प्रभु, क्योंकि आज आपके बेटे बेटियों ने खुलकर अपनी बातों को कहा है। इस समय जितने लोग प्रभु अपने मुंह से परमेश्वर अपनी प्रार्थनाओं को कह रहे हैं प्रभु यीशु नासरी के नाम से आज की शाम में आप उनके जीवन में कार्य करें। यदि प्रभु आज वो बीमार है, अस्वस्थ है, उनके शरीर काम नहीं कर रहे प्रभु, शरीर में बहुत से जगहों में प्रभु इन्फेक्शन हो गया है, कैंसर हो गया है, ट्यूमर हो गया है प्रभु, नाना प्रकार के रोग उनके शरीरों में लगे, आज हम उनके लिए दुआ करते हैं और खुलकर प्रार्थना करते हैं, ऊंचे स्वर में प्रार्थना करते हैं परमेश्वर प्रभु, और कहते हैं परमेश्वर कि आज की शाम में प्रभु आपके लोग, आपके बेटे बेटियां हर एक रोग से, हर एक बीमारी से, हर एक दर्द से आजाद होने पाए पिता। इसी समय सारा दर्द, सारी बीमारियां निकल कर चली जाए यीशु मसीह के नाम से। सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक प्रभु यीशु के नाम से वो बीमारियां चली जाए। शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी निकल जाए यीशु मसीह के नाम से। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम यीशु मसीह के नाम से दूर हो जाए। माइग्रेन की प्रॉब्लम यीशु के नाम से दूर हो जाए। रसोलियां, गांठें, गुठलियां यीशु के नाम से नष्ट हो जाएं। स्टोन की बीमारी यीशु के नाम से नष्ट हो जाए। धन्यवाद करते प्रभु हर प्रकार का वो रोग प्रभु, हम नहीं जानते कि इस समय आपके बेटे बेटियां किस रोग में है, किस बीमारी में है, परंतु आप जानते हैं यीशु के नाम से वो चंगे हो जाए, यीशु के नाम से वो छुटकारा पाए। धन्यवाद कि उन्होंने पा लिया, क्योंकि आपने कहा मैं तुम्हारे रोगों को दूर करूंगा, मैं तुम्हारे रोगों को दूर करूंगा। हालेलुया, यस my Lord. धन्यवाद करते हैं कि आपने अपने वचन को भेजकर अपने लोगों को इसी समय, आज की शाम में, इसी घड़ी में परमेश्वर चंगा कर दिया है। Lord, thank you Father for a complete healing Lord. We praise you Lord, we lift up your name Lord Jesus, because your name is higher, higher and higher Lord Jesus. Thank you Father, your name is glory Lord, your name is power Lord, your name is healing Lord. Thank you Father. धन्यवाद करते वो नाम जो चंगाई भरा नाम है, वो नाम जो महिमा सहित है परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद करते हैं उस चंगाई के लिए, अद्भुत काम के लिए, आज की शाम में अपने लोगों को छूने के लिए, उन्हें चंगा करने के लिए, उनकी सुधि लेने के लिए, उनके मन की बात जो आज उनके आज उन्होंने खुलकर कही है उसे सुनने के लिए, क्योंकि आपने कहा धर्मी जन की प्रार्थना की ओर मेरे कान लगे रहते हैं। हाँ प्रभु, आप हर एक जन की ओर अपने कानों को लगाए हैं यीशु।
Hallelujah, thank you father Lord. आज की रात में प्रभु अपने लोगों को पिता मीठी सुकून भरी नींद दे, बुरे सपने प्रभु, नींद ना आने की समस्या, चिंता, हर एक वो बेचैनी, घबराहट यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु। निश्चिंत होकर सोए, नया दिन आपके साथ देखें, आपकी महिमा करे प्रभु। धन्यवाद। इनके रोग, इनकी बीमारी, इनकी चिंता, इनके हर प्रकार की परेशानियां दूर हो जाएं। जितने लोगों ने हमें कमेंट बॉक्स में प्रभु अपने निवेदनों को भेजा है, यीशु नासरी के नाम से एक एक प्रार्थना निवेदन को आपके आगे रखते हैं और कहते प्रभु आप प्रार्थना का उत्तर दीजिए। धन्यवाद करते परमेश्वर, आपने हम सब की विनती को सुना यीशु। और जितने भाई बहन हमारे पास Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम में और यूट्यूब में हमारे साथ में और फोन कॉल्स के द्वारा हमारे साथ प्रेयर टावर में जुड़े हुए हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से वो आशीष पाएं, उनके जीवन में कार्य हो और प्रभु अद्भुत रीति से उन्नति करने पाए। धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद। सारी बातों में आदर, महिमा, जलाल आपको देते हुए प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।